चलिए आज एक हेल्दी बोल सकते हैं समोसा की रेसिपी मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, जिसे हेल्दी इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि इसे मैं आटा से बना रही हूँ, मैदा बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं। आटा से ये समोसा की रेसिपी बनेगी, इवनिंग स्नैक्स की रेसिपी है। आप किसी भी टाइम इसे बना के खा सकते हैं। हाय, मैं रोहिणी, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। चलिए आज बनाते हैं बहुत ही हेल्दी सा ये आटा का समोसा। मैदा का समोसा तो बनाते ही हैं, कई लोग अपने तरीके से बनाते हैं, कि मैं अपने तरीके से बना रही हूँ। सिंपल सा और झट से बनने वाला, जिसमें मैंने आटा लिया है। आटा में मैं चार टेबल स्पून डाल रही हूँ ऑयल, टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ, चार टेबल स्पून डाली हूँ। आटा मैं ले रही हूँ ढाई सौ ग्राम ली हूँ मैं आटा, जिसके लिए आप मेज़रमेंट इसी हिसाब से रखिएगा। और मैं थोड़ा सा अजवाइन ऐड की हूँ इसमें, क्योंकि हम लोग इसे तलेंगे तो डाइजेशन के लिए अच्छा रहेगा अजवाइन। अजवाइन से फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आएगा और फल अजवाइन के तो कई फ़ायदे भी हैं। देखिए जब तक इसे मोयन डाल के इसे मिक्स करना है ताकि ये मुट्ठी बंधने लगे, इतना मोयन को इसमें डालना है। तो चार टेबल स्पून ऑयल इसके लिए सफिशिएंट है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे एक डो बनाएंगे। एक अच्छा सा, मतलब बहुत नरम नहीं बनाना है, ना ही बहुत सख्त बनाना है, मीडियम तरह से इसे एक डो बनाएंगे। चलिए इसे मैं एक डो बना लेती हूँ। देख सकते हैं आप, मैंने इसे अच्छा सा एक डो बना लिया है, जिसे आप बहुत नरम भी नहीं है और बहुत सख्त भी नहीं है। इसे अच्छा सा मसल लेंगे क्योंकि ये आटा है, मैदा होता तो उतना ज़्यादा गूँथने की ज़रूरत नहीं होती। अब इसे मैं थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी। चलिए तब तक आलू का मसाला बना लेते हैं, स्टफिंग बना लेंगे समोसा का, जिसमें मैंने आलू को पहले से ही बॉईल करके रख ली हूँ। और मैंने गाजर काटा है, बीटरूट है, प्याज है, हरी मिर्च है, मूंगफली है, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक है। आप चाहे तो और भी कुछ वेजिटेबल्स इसमें ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। तीन आलू मैंने लिया है जिसे मैं बॉईल करके अच्छे से ठंडा कर ली हूँ। आलू को मैश नहीं कर रही, इसे मैं कट कर ले रही हूँ चाकू से। इसे फ्राई करते समय अगर लगेगा मैश करना होगा तो करेंगे, नहीं तो फिर आप ऐसे भी स्लाइसेस में डाल सकते हैं। सभी आलू को मैं कट कर लूँगी।
अब मैंने ऑयल लिया है, देख सकते हैं मैं तीन से चार टेबल स्पून ही ऑयल डाली हूँ। और इसे थोड़ा सा राई ज़ीरा डालेंगे तड़के के लिए। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाए, देखिए मैं थोड़ा सा राई जीरा डाली हूँ। जैसे ही राई जीरा तड़कने लगेगा तो मूंगफली डालेंगे। मूंगफली को अच्छे से रोस्ट करेंगे। अब मैं डाल रही हूँ प्याज। प्याज और हरी मिर्च को मैंने बारीक चॉप कर लिया था। आप अपने हिसाब से आपको चाहे तो लंबे लंबे स्लाइसेस भी कट कर सकते हैं, समोसा में अच्छा लगता है। मैंने इसे लंबा स्लाइस नहीं कट की हूँ। मूँगफली, प्याज, हरी मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब मैं गाजर, बीटरूट और करी पत्ता को डाल दी हूँ। करी पत्ता से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसे मैं गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी लो टू मीडियम फ्लेम को देखते हुए। अब मैं थोड़ा सा इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, बेसिक मसाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है गरम मसाला। अब ये आलू को डाल देंगे। आलू को डालते हुए इसे अच्छा सा मिक्स करेंगे, जिसमें मैं थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी अभी और एक होममेड गरम मसाला उससे मैं ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो और भी कुछ मसाले आपको चाहिए तो किचन किंग मसाला वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डालते हुए मैं इसे अच्छा सा फ्राई कर लूँगी और थोड़ा सा इसे मैं मैश कर रही हूँ मैशर से, आलू मैशर से। आप चाहे तो इसे स्लाइसेस भी रख सकते हैं, पर मुझे थोड़ा सा बड़ा बड़ा लग रहा था तो इसलिए मैं इसे मैश कर ली हूँ। आपकी चॉइस है, आपको जैसा फिलिंग भरना उस हिसाब से आप रख सकते हैं। अब मैं थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल रही हूँ। कसूरी मेथी से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। सबको मैं अच्छा सा फ्राई कर लूँगी। फ्राई करके इसे ठंडा होने के लिए मैं रख दूँगी थोड़ी देर के लिए, जब तक कि आटा भी अच्छे से ये रेस्ट ले रहा है, तब तक कि आटा अच्छा सा ये भीग जाएगा। तो इसे हम लोग अच्छा सा मिक्स करेंगे तो और अच्छा इसका मोयन आएगा। आलू को भी मैं ठंडा करने के लिए रख ली हूँ और आटे को भी मैं अच्छा सा मसल ली हूँ और अपनी लोई काट ले रही हूँ जो साइज़ का मुझे चाहिए। एक लोई में दो समोसा बनेगा, आप उस हिसाब से लोई काट सकते हैं। आप इस तरह की रेसिपी को बच्चे लोग को इवनिंग स्नैक्स में दे सकते हैं, टिफ़िन लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, क्योंकि ये आटा है, आटे से बने हुए हेल्दी रेसिपीज़ आप बच्चों को टिफ़िन में चाहे ऐसे भी आप नाश्ते में दे सकते हैं। बड़े लोग को भी बहुत ही पसंद आएगी इस रेसिपी को। समोसा तो कई सभी तरह बना के बना बनते हैं, पर मैं इस तरीके से बनाती हूँ ताकि बच्चे लोग उनको नुकसान भी ना करें और थोड़ा सा हेल्दी भी रहे। देखिए मैंने इसे बेल लिया है, थोड़ा सा लंबा आकार में बेलना है और बीच से इसे कट लगा ले रही हूँ और थोड़ा सा मोटा है तो आप इसे बेल सकते हैं। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस। अब इसमें पानी लगा रही हूँ। पानी लगा के इसे पहले फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए पहले साइड को दबा लेंगे। आप हाथ को में इस तरह से रखिएगा अब इसे फिलिंग को भरेंगे। देखिए कितनी अच्छी तरीके से शेप आएगा, बिल्कुल मार्केट के जैसा इसका शेप आने वाला है बनने के बाद। देखिए इसे अच्छे से फिलिंग भर ली हूँ और साइड में पानी लगाते हुए इसे एक फोल्ड देना है। देखिए ऐसे एक फ्रिल देना है। फ्रिल देते हुए आप इसे ऐसे चिपकाएंगे तो देखिए आप बहुत अच्छी तरीके से स्टैंड भी करेगा समोसा। जैसे रख देख सकते हैं ना, पूरा मार्केट जैसा लग रहा है कि नहीं। बस बहुत इजी तरीका है, आप इसे बस चिपकाने का थोड़ा सा टेक्निक आप इसे देख लीजिए। बस ऐसे करते हुए इसे पहले कॉर्नर को चिपका लें तो आपको इजी पड़ेगा उसके फिलिंग भरने में। देखिए कॉर्नर को आप पहले चिपका लीजिए, अब फिर इसे ऐसे पकड़ते हुए इसके फिलिंग को आप भरिए। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। अब इसे मैं फोल्ड कर लूँगी। देखिए एक फ्रिल बना लूँगी। फ्रिल बनाएंगे, जैसे ही फ्रिल बनाएंगे तभी स्टैंड करेगा। अगर आप फ्रिल नहीं बना के ऐसे चिपकाएंगे तो समोसा आप ऐसे स्टैंड करके रख नहीं पाएंगे। इसे आप ये देखिए दो समोसा को मैं भर के दिखा ली हूँ और चौथा भी मैं भर रही हूँ। एक तरफ से ऑयल को भी मैं गर्म करने के लिए रख दूँगी। बस इस टेक्निक से आप इसे भरिए, बिल्कुल शेप बहुत ही परफेक्ट शेप आने वाला है। सभी समोसा को ऐसे भर लेंगे। मेरी रेसिपी अगर आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर आप शेयर कीजिएगा। ऐसे सिंपल और अच्छी सी रेसिपीज़ मैं हमेशा लाती रहती हूँ। हर तरह की रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल में देखने मिलेगी, आप जाके विज़िट कर सकते हैं। देखिए मैंने तेल को गर्म कर लिया है, फ्लेम को मैंने थोड़ा सा भी लो कर लिया है, करते हुए इसे फ्राई कर लेंगे। इसमें फ्लेम का कोई ये नहीं है क्योंकि ये मैदा नहीं है, आटा है। अगर मैदा रहता तो आपको फ्लेम को बिल्कुल ही लो करना पड़ता है, तेल को थोड़ा सा ठंडा करके ही आप इसे तलना पड़ता है। अभी आटा है तो आटे में कोई दिक्कत नहीं, आप थोड़ा गर्म में भी इसे आप फ्राई कर सकते हैं। अगर आप मैदा का चीज़ को फ्राई करते हैं तो तेल गर्म करते हुए तेल, उसके बाद आप फ्लेम को लो कर दीजिए और तेल को थोड़ा सा ठंडा करके फिर कोई भी चीज़ डालेंगे तभी अच्छा सा मैदे का चीज़ फ्राई होता है, नहीं तो ऊपर से वो उसमें बबल्स टाइप का आने लगता है। आटा है तो आटे में कोई दिक्कत नहीं है, इसे आप गर्म में भी आप डाल सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट ये फ्राई होगी। तो इसे अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। दो से तीन बैच में मैं इसे सबको फ्राई करके निकाल दूँगी। अच्छा गोल्डन ब्राउन हो चुका है, अब इसे मैं निकाल देती हूँ।
देखिए, मैं तीन बैच में से फ्राई की हूँ और तीनों बैच को मैं निकाल दी हूँ। अब मैं सर्व कर रही हूँ। मैंने ग्रीन चटनी और टमाटो सॉस लिया है। आप चाहे तो किसी तरह का भी चटनी जो आपको पसंद हो आप उसे सर्व कर सकते हैं। देखिए बड़े बड़े समोसे और कम सामान में घर में आप इतनी टेस्टी और हेल्दी चीज़ बना सकते हैं। अब इसमें मिर्ची थोड़ा सा मैं तल के डालूँगी, थोड़ा सा ऐसे ही जिनको खाना होगा उस हिसाब से आप ले सकते हैं। अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो आप ज़्यादा इसे मिर्ची तल के भी इसमें आप सर्व कर सकते हैं, मिर्ची की चटनी सर्व कर सकते हैं। सॉस के साथ भी बहुत ही अच्छी लगती है, ग्रीन चटनी और सॉस के साथ मैं इसे सर्व कर रही हूँ। देखिए मेज़रमेंट इसी हिसाब से रख के आप ऐसे हेल्दी समोसा बना सकते हैं। चलिए मैं सबको सर्व कर दी हूँ। आगे मैं और कोई अच्छी सी रेसिपी के साथ फिर आप लोगों से मिलती हूँ। मेरे चैनल में एक बार जाके विज़िट कर सकते हैं, बहुत सारी रेसिपीज़ है। चलिए मैं तोड़ती हूँ। बिल्कुल गर्म है कि मैं तोड़ भी नहीं पा रही, इतना गर्म है। देख सकते हैं फीलिंग बहुत अच्छे तरीके से भरा है और देखने में कहीं से नहीं लग रहा कि आटे का समोसा है। खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी। चलिए आगे मैं और कोई अच्छी सी रेसिपी के साथ फिर आप लोगों से मिलती हूँ। Thank you for watching. Take care, bye bye.